Hello traders, welcome to all in our live share analysis series, जहां हम शेयर्स को करते हैं एनालाइज TECHNICAL और FUNDAMENTAL बेसिस पर और आपको देते हैं बाइंग कॉल्स, बाइंग प्राइस और टारगेट के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Trade Booster को सब्सक्राइब ना किया हो सो सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी आपकी ट्रेड बूस्ट हो पाएंगी। बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी हर वीडियो और हमारे हर सेशन का अपडेट मिलता रहे। साथ ही आपको हमारे Twitter का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सो आप हमको Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, सो उसके लिए आपको अटेंड करना पड़ेगा हमारा लाइव सेशन, जिसकी टाइमिंग होती है दोपहर को डेढ़ बजे से दो बजे तक, Monday to Friday. So friends, बिना टाइम ख़राब किए अब चलते हैं अपने आज के मेन टॉपिक पर। और ये है हमारा आज का main topic MTAR Technologies Limited। मैं इन्वेस्ट करने से पहले ये वीडियो ज़रूर देख लेना। क्यों देख लेना, ऐसा क्या होने वाला है इस वीडियो में वो भी आपको बताने वाले हैं। सो, इस वीडियो में हम सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे company की स्ट्रेंथ और company की वीकनेस पर, साथ ही करेंगे company को एनालाइज टेक्निकली और फंडामेंटली भी। और अगर company हमारे हर एनालिसिस पर खरी उतरी सो लास्ट में आपको बताएंगे हम company के अंदर बाइंग लेवल्स की आपको इसके अंदर एंट्री कौन से लेवल पर लेनी चाहिए। सो, अब चलेंगे हम सीधे company की वेबसाइट पर और सबसे पहले देखेंगे company बिजनेस क्या करती है। And we hope this video can better for you. So now we have come to the company as website and main question is company as business model, यानी कि company करती क्या है। सो फ्रेंड्स, company है पांच तरह के बिजनेस सेगमेंट में, सॉरी छह तरह के, आ, जिसमें है civilian, nuclear, space, defence and clean energy, wall serve, wall screw and roller screws, other segment यानी कि मरीन। इतने सेक्टर की कंपनीज को ये company सर्विस प्रोवाइड कराती है अपनी। Company इंजीनियरिंग सेक्टर में भी है। ध्यान से देखिए, ये वही छह सेक्टर हैं जिनको अभी हमने आपके साथ में डिस्कस किया है। अब बात करते हैं company के क्लाइंट बेस की कि company के क्लाइंट कौन-कौन से हैं। सो चलिए company के क्लाइंट वेबसाइट पर चलते हैं। यहाँ थोड़ा ध्यान से देखना। सिविलियन न्यूक्लियर सेक्टर में D A E, N P C I L, B A R C, E C I L और I G C A R, भबिनी, ये छह मेजर क्लाइंट हैं इस सेक्टर के अंदर। देन स्पेस से रिलेटेड इसरो और इसरो एस डी एच सी और इसरो V S S C, L P S C, ये मेजर क्लाइंट हैं स्पेस सेक्टर के अंदर, जो स्पेस सेक्टर की कंपनीज हैं। डिफेंस के अंदर H A L, Rafale, D R D O, A D A, Bharat Dynamics Limited, Elbit System major client है company के। एंड क्लीन एनर्जी में ये दो मेजर क्लाइंट है company के, जिसमें ब्लूम एनर्जी भी है।
और अदर सेगमेंट में कॉन्ग्सबर्ग एक मेजर क्लाइंट है। सो company का जो क्लाइंट बेस है फ्रेंड्स, वो बहुत ही तगड़ा क्लाइंट बेस है company के पास में और ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है एक company की। सो फ्रेंड्स, ये company इन छह तरह के बिजनेस सेक्टर को अपनी सर्विस प्रोवाइड कराती है। अब चलिए देखेंगे हम इसके फंडामेंटल्स और company के फंडामेंटल्स में क्या-क्या वीकनेस है उनको भी देखेंगे। फ्रेंड्स, अभी दस पंद्रह दिन पहले सत्रह मार्च को आईपीओ खुला था company का, सॉरी हाँ आईपीओ लिस्ट हुआ था। सो company ने ऐसा कोई खास रिटर्न दिया नहीं है इतने टाइम में। Then अगर फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें, सो रेवेन्यू अप ट्रेंड के अंदर है तकरीबन चार सालों से और नेट profit भी अप ट्रेंड के अंदर है। और इसको हम डिटेल में देखेंगे पी एंड एल स्टेटमेंट पर। सो फ्रेंड्स, company का रेवेन्यू तकरीबन पाँच सालों से अप ट्रेंड के अंदर है। Then अगर बात करें नेट इनकम की, सो नेट इनकम तीन सालों से अप ट्रेंड में आई है और एक अच्छा खासा मूवमेंट आया है दो सालों के अंदर, यानी कि अब company पटरी पर आना स्टार्ट हो रही है तीन सालों से। तीन साल पहले अगर इनकम देखें company की नेट इनकम यानी कि नेट profit, सो वो आपको कभी माइनस में, कभी अप, कभी डाउन ऐसे ही मिलेगा। सो ये एक वीकनेस है company की, लेकिन जो अब स्ट्रेंथ में बदलने जा रही है, यानी कि बदलने लगी है। 3216 करोड़ का मार्केट कैप है company का। Then 27% का operating profit margin, return on equity 13% का और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 19% का है। डेप्ट है ओनली 29 करोड़। Then reserve है डेप्ट के कंपैरिजन में 198 करोड़ का। पीई थोड़ा हाई है company का, 100 के आसपास के पीई मल्टीपल पर ट्रेड कर रही है company. अगर बात करें बैलेंस शीट की, सो शेयर कैपिटल है 27 करोड़ का, रिजर्व है 198 करोड़ एंड बोरोइंग यानी कि डेप्ट है ओनली 29 करोड़ का। इन्वेस्टमेंट भी है, सॉरी इन्वेस्टमेंट के नाम पर कुछ भी नहीं है company के पास में। कैश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर cash from operating activity positive में है company की, जो अच्छा साइन होता है किसी भी company के लिए। Then company free cash भी जनरेट कर रही है। 50% की प्रमोटर्स की होल्डिंग है, आ, जो पिछले 2020 में 66% थी, जो उन्होंने आईपीओ के जरिए थोड़ा अपनी होल्डिंग सेल की है। 14% है म्यूचुअल फंड के पास में और डीआईआईएस के पास में है 3% एंड एफआईआईएस के पास में भी 3% है होल्डिंग। Company के कॉम्पिटिटर जो हैं वो हैं Cummins India, AIA engineering, Thermax limited, ये मेजर कॉम्पिटिटर हैं company के। So friends, company overall rank two की company है। Then valuation के लिहाज से company थोड़ी महंगी है, 91 के पी रेशियो पर ट्रेड कर रही है एंड 12 के पीबी रेशियो पर।
वहीं सेक्टर का पी है 44 का और सेक्टर का पीबी है 4 का। सो फ्रेंड्स, अब मेन क्वेश्चन ये है कि अगर हमको या आपको इसके अंदर बाइंग करनी है सो वो कौन से लेवल पर करनी है। उसके लिए हम चलेंगे company के कैंडल स्टिक चार्ट पर और आपको बताएंगे कि आपको company के अंदर बाइंग कौन से लेवल पर करनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, ये है company के शेयर का ऑल टाइम का चार्ट, यानी कि तेरह ट्रेडिंग सेशन का चार्ट है, क्योंकि तेरह दिन पहले ही लिस्ट हुई है। और ऊपर एक मेजर रेसिस्टेंस है थाउजेंड सिक्सटी फोर, यानी कि एक हज़ार पैंसठ का लेवल है ये। अगर इस लेवल के पार में company ब्रेकआउट दे देती है तो आपको इसके अंदर बाइंग करनी चाहिए। और जैसा company का बिजनेस मॉडल है ये लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न बनाकर दे सकती है। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का एनालिसिस। अगर आपको एनालिसिस अच्छा लगा हो सो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आपको हमारा एनालिसिस कैसा लगा। सो चलिए अब चलते हैं, बाय बाय।